Adab Hyderabad.
आदाब नाजरीन, दूरदर्शन यादगिरी चैनल के इस खुसूसी प्रोग्राम Adab Hyderabad EkMulaqat प्रोग्राम में आप सभी का हम खैर मकदम करेंगे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सोशल मीडिया के इस दौर में मुख्तलिफ़ यूट्यूब चैनल्स में अलग अलग कैरेक्टर निभाने और उसको बेहतरीन अंदाज में पेश करने में बहुत सारे यूट्यूबर्स सामने आए हैं, लेकिन कुछ ही ऐसे कैरेक्टर हैं जो आपके जहन में रहते हैं और बहुत ज़्यादा आप इन कैरेक्टर की वजह से इन वीडियोस को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। आज की हमारी जो मुलाकात हो रही है, इन्हीं कैरेक्टरों को निभाने वाले एक ऐसा कैरेक्टर जो आप हमेशा नूर भाई के नाम से जानते हैं, मेरी मुराद है शहबाज़ खान, आज हमारे इस स्टूडियो में मौजूद हैं। शहबाज़ खान साहब, आपका बहुत बहुत खैर मकदम किया जाता है हमारे इस प्रोग्राम में।
शुक्रिया, बहुत बहुत थैंक यू सो मच जानी भाई।
हाँ, शुरुआत लाइफ की शुरुआत कैसे हुई उस बारे में आप ज़रूर बताइए।
ज़िंदगी की शुरुआत जब हमारे वालदा गए हॉस्पिटल को, तो वहाँ से शुरुआत हुई थोड़ी देर के बाद। तो ज़िंदगी की जो शुरुआत हुई बचपने से, मतलब पढ़ाई लिखाई में तो उतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं था, लेकिन आज ज़्यादा मेरे को वो चीज़ की वैल्यू मालूम होती है और उसकी बहुत मैं कदर करता हूँ एजुकेशन की, पढ़ाई की।
जी।
तो बचपने में ऐसा आम बच्चे होते हैं वैसे ही शरारत करना, स्कूल को जाने रोना और हर चीज़ के लिए घर में ज़िद करना, ये दिलाओ वो दिलाओ और शरारत करना, बचपने से थोड़ा ऊट पटांग चीज़ें करना, अलग अलग नए नए शरारतें करना जो दूसरे बस्ती में बच्चे नहीं करते थे, हमारे को मिसाल देते, कभी उनका सुने ऐसा करते हुए तुम ही जैसा क्यों करते, तो ऐसा एक अलग ही कीड़े थे समझिए बचपन से।
अच्छा, तो पहला ब्रेक शहबाज साहब को कैसे मिला?
देखिए जानी भाई, जैसा कि पहले ब्रेक की बात है तो मैं स्टार्टअप किया था मिमिक्री से। आ, मैं समझता हूँ शायद मैं तेरह चौदह साल या पंद्रह साल की मेरी एज थी। तो जब आ, मैं दूसरे जब टेलीविज़न पे मिमिक्री आर्टिस्टों को या आ, कहीं वीडियोस में या कोई आ, फिल्म में देखता था कि कोई दूसरे एक्टर की या किसी दूसरे कैरेक्टर की मिमिक्री कर रहा तो मैं एकदम अब जैसे अपने हैदराबादी में बोलते बौरान हो जाता था मैं एकदम, ये कैसा कर रहा भाई, एक आदमी दूसरे आदमी की हूबहू आवाज़ कैसे निकाल सकता। तो उसमें मैं परेशान होता था और उस पर बहुत ज़्यादा मेरा माइंड लगता था कि आवाज़ कैसे निकालता एक आदमी दूसरे।
अच्छा,
तो मेरा फोकस जब पहले आया मिमिक्री पे, तो मैं मिमिक्री से स्टार्टअप किया।
अच्छा,
और जब मैं मिमिक्री से स्टार्टअप किया तो जब उतने हालात उतने अच्छे नहीं थे और आजकल के ऐसी उतनी मॉडर्न टेक्नोलॉजी नहीं थी कि आजकल जो स्मार्टफोन्स है, फाइव जी अभी आ गया है। तो जब छोटे मोटे फ़ोन होते थे और बस्ती में अगर किसी एक के पास फ़ोन है बोलते तो उसकी आजीज़ी करते थे जाके, भाई आपकी ज़रा आपका मोबाइल दिए तो एक छोटा वीडियो बनाते हुए हम लोग। तो किसी से आजीज़ी करके एक का फ़ोन मांग के लेके आए और दूसरे को जाके बोले कि भाई ज़रा आपके रूम में एक छोटा वीडियो बना लेते, क्योंकि घरों के हालात भी ऐसे नहीं थे बैकग्राउंड के एक वीडियो बना सके। कोई दोस्त बोलते थे अरे भाई बैकग्राउंड अच्छा रहना, उतना नॉलेज भी नहीं था बैकग्राउंड कैसा रहना, वॉइस कैसा होना, उसको प्रेजेंटेशन कैसा रहना। तो किसी एक दोस्त का मोबाइल फ़ोन लिया और किसी एक दोस्त के घर पे जाके एक मिमिक्री का फर्स्ट वीडियो बनाया था मैं पहली बार जब मैं स्क्रीन पे अपेयर हुआ, मतलब सोशल मीडिया, मतलब जब आ चुका था फेसबुक, तो एक मिमिक्री का वीडियो बनाए थे जिसको मैं समझता हूँ दो दिन में फोर्टीन चौदह लाइक आए थे। तो खुशी का ठिकाना नहीं था हम लोग की।
अच्छा, चौदह लाइक।
अरे भाई एक दोस्त दोस्त था हमारे, तो भागते हुए आके बोला अरे भाई अपने को चौदह लाइक आ गए। तो उसके ऊपर हम लोग एकदम अरे भाई चौदह लाइक आ गए, चौदह लाइक आ गए। तो वो फर्स्ट वहाँ से स्टार्ट हुआ। उसके बाद करते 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 हैदराबादी जो हमारी फिल्में बहुत सुपर डुपर हिट चल रही थी आ, वो टाइम पर, और अभी भी अच्छी ही है। लेकिन जब उरूज पर हैदराबादी इंडस्ट्री और हैदराबाद के सभी कलाकार जो मतलब उनको देखना, मतलब ऐसा था कि जैसे आजकल किसी बॉलीवुड या हॉलीवुड के सेलिब्रिटी को देखना, उनसे मिलना, ये तसव्वुर था और लोगों की ये इमेज थी और ये पब्लिक में उनका था। तो मैं जितने भी हमारे हैदराबाद के सेलिब्रिटीज़ है, जैसे कि हमारे अदनान साजिद साहब है, गुल्लू दादा है, अजीज़ नासिर साहब है, सलीम फेकू साहब, मस्त अली साहब, और जितने भी और भी जो आर्टिस्ट है, आप भी उसमें से एक है।
जी जी।
तो स्टेज शो में जैसा कि आप लोग स्टेज शो करते थे, हामिद कमाल साहब है, आप है और बहुत सारे स्टेज के सीनियर आर्टिस्ट है, आप लोगों को देख के बहुत कुछ सीखे। और अजीज़ भाई को मैसेजेस करता था, आपको भी शायद याद होगा, कभी भी शो रहा तो मैं पर्दे के पीछे आपको मिलता था, भाई मैं मिमिक्री करता हूँ।
बिल्कुल।
और आप मेरे को बहुत अच्छी बात बोले थे कि फर्स्ट टाइम, शायद आपको याद है नहीं है, मेरे को याद है, एक बार फंक्शन में मैं मिला था किसी के, आ, मैं समझता हूँ सिकंदराबाद में कोई फंक्शन हॉल है, आ, वहाँ पर आप एंकरिंग कर रहे थे, आपका कुछ शो चल रहा था वहाँ पे, बहुत बड़ा ह्यूज फंक्शन था वो। आ, तो मैं और मेरे एक साथी थे, मेरे एक दोस्त थे आतिफ, शायद आप वीडियोस में आते हैं हमारे, आप पहचानते हैं उनको। तो उन्होंने आपको आके बोले थे भाई नो मिमिक्री करते, तो उस टाइम आपका जो रिएक्शन था, हम लोग चार पांच बार बोल दिए थे आपको, तो आपका जो रिएक्शन था, हाँ भाई सुन लिया मैं। मतलब जो एक आर्टिस्ट होता जब उन्हें परफॉर्म करना रहता, उसको जब ये सब चीज़ें रहते तो टेंशन में रहता, वो चीज़ हमारे बाद में समझ में, जब हम लोग सोचते थे अरे क्या भाई उन्होंने ऐसा बोल डाले, तो ये चीज़ हमारे जब हमारे साथ भी ऐसा होने लगा तो जब समझ में आई कि कुछ प्रेशर रहा तो आदमी को पहले उस पर फोकस करता वो बोल के। तो आपको हम लोग मिले थे तो आप हमारे से मिमिक्री सुने थे, सलमान खान की मिमिक्री और कई सारी मिमिक्री करके मैं आपको सुनाया था। आप बहुत अप्रिसिएशन दिए थे, अप्रिशिएट करे थे और आप बहुत अच्छे अच्छे बातें बोले थे जो आज भी मेरे को याद है कि आप गुड लुकिंग है, आपका फ्यूचर ब्राइट हो सकता, आप उसको पॉलिश करिए, आप अच्छे से प्रेजेंटेशन करिए।
बेशक।
और इसमें अजीज़ नासिर साहब को मैं बहुत फॉलो करा हैदराबादी इंडस्ट्री में, गुल्लू दादा साहब का बहुत सपोर्ट रहा। फर्स्ट मैं इंडस्ट्री में जुड़ने से पहले अजीज़ नासिर साहब के साथ मैं वीडियो यूट्यूब वीडियो में आया था, उनके एक, उनका भी एक चैनल है, तो उनके चैनल पे मैं यूट्यूब वीडियो से स्टार्ट किया था। पहली बार हैदराबाद के किसी कलाकार या पहली बार किसी इंडस्ट्री के साथ काम करना बोलता हूँ, मैं अजीज़ नासिर साहब के साथ उनके वीडियोस में काम किया। उसके बाद बहुत अच्छा मेरे को उन्होंने बहुत अच्छा समझा है कि कैसा प्रेजेंट करना, क्योंकि मेरे को प्रेजेंट प्रेजेंटेशन नहीं आता था, आवाज़ें निकाल लेता था, लेकिन किसके सामने कैसा प्रेजेंट करना है, कौन सा डायलॉग कहाँ बोलना है कहाँ नहीं बोलना है, ये मेरे को नहीं आता था। तो ये मैं हमारे सभी सीनियर से देख के सीखा, वहाँ से स्टार्टअप हुआ। उसके बाद अदनान साजिद खान साहब जो हमारे गुल्लू दादा है, एक हमारे एक करीबी दोस्त थे अमजद भाई जिनका नाम था, गुल्लू दादा के रिलेटिव है, तो उनको मैं सुबह शाम तंग करता था, भाई ज़रा मिलाइए ना, भाई ज़रा बात करिए ना, भाई ज़रा बोलिए ना। तो भाई मेरे को मिला थे। उससे पहले एक हमारा दोस्त भी मेरे को मिलाया था, लेकिन जो करीबी रिलेशन ज़्यादा बातचीत हो सके वो हमारे दोस्त बड़े भाई समझता हूँ मैं इनको, उन्होंने मिलाए थे मेरे को अमजद भाई। तो अदनान साजिद खान साहब मेरे को बहुत अच्छा रिएक्शन दिए। पहली बार हम लोग उनसे जब मिलने गए तो एक वीडियो रिकॉर्ड करके गए थे। मैं मिमिक्री करा रहे भाई टाइम नहीं रहता, अपने शेड्यूल रहता बिजी, कुछ काम रहता, तो डायरेक्ट अपन वीडियो बताएंगे बोल के वीडियो बताए थे।
अच्छा,
तो देख के बहुत खुश हुए थे। वो बात अदनान साजिद खान साहब गुल्लू दादा मेरे को चार पाँच साल के बाद एक स्टेज लाइव शो में बोले कि आप जब पब्लिक के सामने बताए कि जब शहबाज मेरे पास मिमिक्री का वीडियो लेके आए थे तो मैं यकीन नहीं करा था कि ऐसा डबिंग करके ला लिए होंगे बोल के। फिर बाद में मेरे को यकीन आया बोल के ये बात उन्होंने तीन चार साल के बाद बोले। तो वहाँ से बहुत सारा सभी का सपोर्ट मिलते रहा। उसके बाद हैदराबादी फिल्मों में गए। सबसे पहले फिल्म थी स्टेपनी, उसमें एक छोटा सा कैरेक्टर था जो बहुत पसंद करे लोग। गुल्लू दादा और अजीज़ नासिर साहब का मैं thank you कहता हूँ, और आपका स्पेशली, और जितने भी हमारे सीनियर कॉमेडियंस है या फिर हैदराबादी इंडस्ट्री से रिलेटेड है, सभी का सपोर्ट रहा, तो वहाँ से ऐसा शुरुआत हुई।
चलिए अच्छी बात है, शुरुआत तो हो गई, लेकिन एक चीज़ यहाँ पर जुड़ती है कि आपने जो वीडियो तैयार किया था पहली मर्तबा, जो फेसबुक के ज़रिए सत्रह लाइक्स आए थे, चौदह लाइक्स सॉरी, हाँ, तो मैं चाहता हूँ कि जो आवाज़ें आपने उस वीडियो में, बॉलीवुड के सभी एक्टर्स थे उसमें, और अल्हम्दुलिल्लाह
जी। बिल चौदह <laughs> जी जी, उसमें मैं शायद आठ या दस कुछ आवाज़ निकाला था।
जी जी,
अभी मेरे को मतलब वो लोग कौन से कौन से परफेक्ट वो तो याद नहीं है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा जो भी है।
नहीं नहीं बिल्कुल आप कोशिश कीजिए, क्योंकि हमारे प्रोग्राम का फ़्लो चल रहा है, बातचीत तो आगे चलती रहेगी, लेकिन हमारे नाजरीन के लिए
जी बिल्कुल। आ, मैं एक छोटा सा आइटम तैयार किया हूँ।
जी जी।
मिमिक्री तो मैं हर जगह करता हूँ, जैसा कि मतलब इसमें कुछ जैसा कि आपसे भी मैं ये सीखा कि मिमिक्री तो करते हैं लेकिन इसको आइटम बना के एक प्रेजेंटेशन के साथ, एक कॉमेडी के साथ पेश करना।
बेशक।
तो जैसा कि आजकल हम लोग देखते हैं वायरल, अभी एक बीमारी भी आई थी, अल्हम्दुलिल्लाह अभी शुक्र है कि वो थोड़ा अभी उतना ज़्यादा पैनिक माहौल नहीं है।
कोई भी चीज़, हाँ ठीक है,
तो अक्सर हम लोग सुनते हैं किसी की तबीयत ख़राब हो गया, अरे वायरल हो गया, वायरल फीवर हो गया, वायरल इन्फेक्शन हो गया, वायरल फंगस हो गया, वायरल वायरल वायरल।
अच्छा।
तो पहले बीमारियां वायरल होते थे, आजकल क्या हो रहा, गाने वायरल हो रहे हैं।
अच्छा। अच्छा।
आप किसी को भी पूछे, अरे क्या वायरल हुआ अरे भाई वो गाना सुना, ये गाना आखिरी वायरल हुआ, हाल ही में गाना वायरल हुआ था, पता नहीं जी कौन सा नशा करता है यार मेरा हर एक से वफा करता।
अच्छा,
तो भी ये गाना इतना वायरल हो गया और इतना लोगों के ज़बान पे चढ़ गया, हर जगह सोशल मीडिया पर और हर जगह ये गाना दिख रहा था, सुनने में आ रहा था। तो बॉलीवुड के आर्टिस्ट परेशान हो गए, अरे हमारे फिल्मा इतने सौ सौ करोड़ दो दो सौ करोड़ रुपए लगा के बना रहे, फिल्मा उतना पॉपुलर नहीं हो रही है, एक एक एल्बम बना रहे ये म्यूज़िक इंडस्ट्री वाले या सिंगर जो है अपना पर्सनल एल्बम बना रहे और इतना वायरल हो जा रहा। तो बॉलीवुड के एक्टर इसके ऊपर रिएक्शन दे रहे, कोई कमेंट कर रहा है, कोई गाना गा रहा, अपने अपने अंदाज में, तो कैसा करेंगे। सबसे पहले आगे अमरीश पुरी साहब, अरे भाई माथुर, पता चला कौन सा नशा करता है? नहीं ठाकुर साहब। तो पता लगाओ, पता लगाओ, पता लगाओ कौन सा नशा करता है। हमने सुना है कि फूलों से वफा करता है, और जहां तक फूलों की बात आती है ना, तो फूलों के साथ तो भंवरे होते ही है और तितलियां भी। जिस दिन मैं कोई गोरी तितली देख लेता हूं ना माथुर, उस दिन मेरे तन बदन में सैकड़ों काले कुत्ते एक साथ भौंकने लगते हैं। इनके पीछे आ गए शाहरुख खान साहब। <laughs> पता नहीं जी कौन सा नशा करता है, पता नहीं जी कौन सा नशा करता है, यार मेरा हर एक से वफा करता है। और अम्मी जान कहती थी कोई नशा अच्छा नहीं होता और नशे से बड़ा कोई गुनाह नहीं होता। इसीलिए किसी ने क्या खूब कहा है, ना नशा करो ना वार करो, ना नशा करो ना वार करो, करना है अगर तो प्यार करो। <laughs> एक छोटा सा आइटम मैं बनाया था, बहुत और भी आर्टिस्ट है इसमें, मैं आपको फिर कभी सुनाऊंगा।
बहुत ज़बरदस्त। अच्छा बिल्कुल, आप आप सुना सकते हैं, नो प्रॉब्लम।
आ, तो राजकुमार साहब भी है इसमें।
अच्छा,
राजकुमार साहब को पता चल गया कि कौन सा नशा करता है, वो अपने आके घर में सुना रहे, राधा सुनो राधा, हमने पता लगा लिया है कि वो कौन सा नशा करता है। वो जिस्मों का नशा करता है, फूलों से वफा करता है राधा, लेकिन हम उसे मारेंगे और ज़रूर मारेंगे। वो वक्त भी हमारा होगा, वो बंदूक भी हमारी होगी, वो गोली भी हमारी होगी, वो घर भी हमारा होगा, वो दस्तर भी हमारा होगा, वो बावर्ची खाना भी हमारा होगा, वो चूल्हा भी हमारा होगा, वो प्लेट भी हमारे होंगे और इंसाफ हम करेंगे। इस स्टाइल में।
क्या बात है। <laughs> बहुत ज़बरदस्त जी।
और इनके पीछे आगे खरभूषण खरबंदा साहब, जो शान के शाकाल है, पता नहीं जी कौन सा नशा करता है यार, मेरा हर एक से वफा करता है।
शान में जो शाकाल,
जानते हो इस इंसान को क्या कहते हैं? मगरमच्छ। बड़ा ही भूखा जानवर है, कितना भी खिलाओ भूखा ही रहता है। अपने स्टाइल में आ गए। और इसके पीछे आ गए प्रेम चोपड़ा साहब। <laughs> प्रेम नाम है मेरा, प्रेम चोपड़ा, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। पता नहीं जी कौन सा नशा करता है, हाँ? पता नहीं जी कौन सा नशा करता है यार, मेरा हर एक से वफा करता है। अगर ऐसे ही हर एक से वफा करते रहेगा तो नंगा नहाएगा क्या और न छोड़ेगा क्या, <laughs> अपने स्टाइल में। तो एक छोटा सा आइटम ये था।
क्या बात,
तो ऐसे ही करते करके मिमिक्री में आगे बढ़े।
बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त वाकई।
thank you
तो नाज़रीन, आप कहीं जाइएगा नहीं, मिलते हैं एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। वक्फे के बाद आप सभी का हम खैर मकदम करते हैं आदाब हैदराबाद में। अच्छा शहबाज, शुरुआत तो थी आप एक एज ए मिमिक्री आर्टिस्ट, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह सोशल मीडिया पर आप छाए हुए हैं।
जी। बिल्कुल।
तो एक सवाल यहाँ पर जुड़ता है कि आज सोशल मीडिया के ज़रिए कॉमेडी का जो चलन है एक बीमारी की तरह फैल रहा है, तो इस बारे में आप क्या कहेंगे?
बिल्कुल। बिल्कुल सर। इस बारे में मेरी राय जो है सर, मेरा मानना जो है, आजकल सबसे हार्ड वर्क जो हो गया वो कॉमेडी या किसी को हंसाना हो गया है, क्योंकि आपके पास इतने सारे ऑप्शंस है, इतने सारे आपके पास प्लेटफॉर्म्स है, सोशल मीडिया सब पर देखिए आप, हर जगह आपको कॉमेडी ही दिख रही है, इंटरटेनमेंट दिख रहा है। तो इससे पब्लिक में कंटेंट जो है कम हो रहा है, क्योंकि व्यूअर्स को चाहिए कंटेंट, देखने वाले को इंटरटेनमेंट चाहिए। और यहाँ पर ये भी एक चीज़ है सर कि कंटेंट आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाना होगा, क्योंकि यहाँ पर ये हो गया है कि हर कोई अपना कंटेंट बना रहा है।
अच्छा,
पहले होता ये था कि कोई एक ख़ादर खान साहब ने एक बहुत अच्छी बात की थी, वो मैं दोहराना चाहूँगा।
बिल्कुल।
ख़ादर खान साहब ने कहा था कि सब एक्टर नहीं बनते,
अच्छा,
सब एक्टर नहीं बनते। अगर सब एक्टर बन गए तो राइटिंग कौन करेगा, डायरेक्शन कौन करेगा, एडिटिंग कौन करेगा, सिंगिंग कौन करेगा। तो इसीलिए हर किसी का अपना डिपार्टमेंट होता है, तो जो अपने डिपार्टमेंट में माहिर है वो वो करेगा तो बेहतर होगा। मेरा ऐसा मानना है, ख़ादर खान साहब के ये अल्फाज है। तो आजकल की जो कॉमेडी है, आजकल जो O T T platform, social media पर जो कॉमेडी हो गई, इतनी शार्प, ऑडियंस भी इतनी शार्प हो गई है कि अगर आप किसी दूसरे का जोक बोलते हैं या उसको कॉपी करते हैं, अगर किसी का आप टेक्स्ट भी कॉपी करते हैं तो इमीडिएट आपको कमेंट आता है कि अरे ये तो उन्होंने करे थे भाई, ये तो उनका है भाई। तो इसलिए बहुत मुश्किल हो गया आजकल कि आप किसी का कॉपी करके या किसी का चोरी करके या किसी से सुन के आप बगैर क्रेडिट दिए उसको नहीं डाल सकते, ऑडियंस आपको पकड़ लेगी।
अच्छा शहबाज, जब आपने जिक्र किया कि भाई आज की कॉमेडी में वो चीज़ नहीं है, कंटेंट की कमी है।
जी बिल्कुल। आ, मैं एक्चुअली इलेक्ट्रिकल कॉन्ट्रैक्टर था ये टोटली ये फील्ड में आने से पहले, और मैं अच्छा, मेरे को बहुत अच्छा काम आता है। अगर अभी भी आप यहाँ बोले कुछ लाइटा वाइटा फिट करना है तो मैं कर सकता हूँ। तो मैं इलेक्ट्रिकल कॉन्ट्रैक्टर था और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह से अच्छी खासी मेरी इनकम थी।
अच्छा।
मेरे को ज़रूरत नहीं थी कि इनकम के लिए मैं ये चीज़ करूँ। ये चीज़ मैं करा था स्टार्ट पैशन, अपने अंदर के पैशन को लेके, ताकि मेरा टैलेंट जो है सबके सामने मैं रख सकूं कि मेरे को इसमें इंटरेस्ट है, मैं ये कर सकता हूँ। ये इसलिए मैं ये फील्ड में आया। और मैं जब ये फील्ड में आया, मैं यूट्यूब चैनल स्टार्ट कर चुका था। यूट्यूब चैनल स्टार्ट करने के बाद एक दो साल मेरे हो गए थे जब थोड़ा थोड़ा लोग मेरे को पहचान रहे थे। तो मैं एक बार एक कहीं पे इलेक्ट्रिकल का काम करने के लिए साइट पर गया या किसी के घर में कुछ काम करने के लिए गया, तो वो बंदा मेरे को पहचाना, अरे आप वीडियोस बनाते रहे। तो मेरे को वहाँ पर जब फील हुआ कि मैं इतनी मेहनत से एक कंटेंट बना रहा हूँ, एक अपना प्रोफाइल बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, फिर वहाँ पर जाके मतलब काम भी कर रहा हूँ। काम बुरी चीज़ नहीं है, लेकिन ये फील्ड ऐसी है कि आप इसमें जितना इम्प्रोवाइज़ करेंगे, जितना इसके अंदर आप अपने एफर्ट्स डालेंगे, जितना डे बाय डे अच्छा करने की कोशिश करेंगे तो अच्छा होगा। तो मैं दो साल या डेढ़ साल मिनिमम मेरी इनकम सोर्स टोटली बंद कर दिया था। मैं फुल फोकस इस पे दिया था। मैं एक अपना टारगेट बना लिया था और ज़िंदगी में इंसान को ज़रूरी है एक टारगेट बनाने के लिए आपका एक गोल आप एक बनाना है कि ये मेरे को अचीव करना है या नहीं तो इतना टाइम पीरियड के लिए मेरे को इतना टाइम देना है। तो मैं एक गोल बना लिया था कि मैं इसको दो साल या एक साल जो भी है मैं इसके ऊपर फुल वर्कआउट करूँगा। अगर इसमें कुछ हो गया तो मैं फिर ये करूँगा, अगर नहीं हुआ तो फिर अपनी जो लाइन है वो करूँगा। इसको पार्ट टाइम, कभी मैं इसको सीरियस नहीं लूँगा। तो मैं डेढ़ साल मेरी कुछ भी इनकम सोर्स नहीं थी, एक रुपया भी कहीं से मेरे को इनकम का ज़रिया कुछ भी नहीं था। फुल टाइम मैं इसमें दिया। तो मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि जो लोग भी नए नए अगर यूट्यूब चैनल्स बनाते हैं तो वो लोग सोचते हैं कि एक दो महीने में अपने को पैसे आना शुरू हो जाएंगे, रेवेन्यू आ जाएगा, एडवर्टाइजमेंट आ जाएंगे, तो वैसा बहुत मुश्किल है। ये किस्मत की बात होती है, ऐसा हो सकता है एक महीने में भी, लेकिन आपकी लक अच्छी होनी चाहिए, आपका टैलेंट ऐसा होना चाहिए कि एक वीडियो आप अगर बनाएं तो वर्ल्ड वाइड वायरल हो जाना, वैसा यूनिक टैलेंट लेके आना पड़ेगा आपको, यूनिक कॉन्सेप्ट लेके आना पड़ेगा। तो इसके लिए बहुत मेहनत लगती है सर। हम लोग तो पहले दो ढाई साल बिल्कुल भी कुछ भी हमारे को इनकम नहीं था।
और कुछ इनकम सोर्स नहीं थे। दो ढाई साल सिर्फ सुबह शाम मेहनत करें, अपने जेब से पेट्रोल डला के जाना, अपने जेब से भूख लगी दोपहर में कुछ खाना है शूटिंग पे जब खाना, और जो भी खर्चा एक्सपेंसेस है पूरे अपने खुद के करना। तो ऐसा करके हम लोग दो ढाई साल हम लोग करें, उसके बाद हमारी इनकम स्टार्ट हुई। तो यूट्यूब का ऐसा इसमें मुश्किलात ये आते हैं कि आपको फुल टाइम इसको देना है। और यूट्यूबर की ख़ास बात ये होती है सर, मैं आपको बताना चाहूँगा, यूट्यूबर एक वही पर पक्का यूट्यूबर बन सकता है जिसको राइटिंग, सबसे पहले उसको राइटिंग आना चाहिए। अगर वो राइटिंग कर सकता है तो ही वो कॉमेडी एंटरटेनमेंट की फील्ड में यूट्यूबर बन सकते हैं। दूसरे भी बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जैसे कि नॉलेज के है या फिर आपको ट्रैवलिंग के, वो चीज़ अलग है। लेकिन कॉमेडी या फिर कुछ शॉर्ट फिल्म्स या कुछ सीरियल्स या फिर कुछ वेब सीरीज़, ऐसे ये टाइप में अगर आप करना चाह रहे कुछ भी, तो आपको हंड्रेड परसेंट आपको राइटर होना सबसे पहले ज़रूरी है। आप राइटर रहेंगे, आप कंटेंट राइटिंग करेंगे, आप सोचेंगे कि ऑडियंस को क्या पसंद आएगा क्या नहीं आएगा, वो सोच के आप जब लिखेंगे तो जब आप अच्छे यूट्यूबर बन सकेंगे, मेरा ऐसा मानना है।
नहीं, लेकिन शहबाज, आपने अभी बताया, आपके जवाब में ये था कि भाई आप एक अच्छे इलेक्ट्रिशियन हैं, आप कुछ भी यहाँ पर कोई भी लाइट लगा सकते हैं या फिर फ़ैन फिट कर सकते हैं या एसी का काम कर सकते हैं।
जी हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो आपको ये वक्त कहाँ से मिला कि भाई आप एक स्क्रिप्ट तैयार कर सकें यूट्यूब के लिए, या ये मैं ऐसा करूँगा तो ऐसा लोग हंसेंगे, ये ये सारी चीज़ें आपके जहन में कैसे पली?
बिल्कुल। ये चीज़ें सर, मैं बॉलीवुड में कादर ख़ान साहब को और जॉनी लीवर को बहुत फॉलो करता हूँ, और मैं कादर ख़ान साहब को तो हद से ज़्यादा फॉलो किया हूँ मैं। और मैं मेरा ऐसा पर्सनली मानना है कि मैं जैसी मिमिक्री कादर ख़ान साहब की कर सकता हूँ शायद ही कोई कर सकता हो, क्योंकि वैरायटी और उसमें वेरिएशन जो है, मेरा ऐसा मानना है, आप भी सुने हुए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं मैं तो ऑलरेडी आपको कई मर्तबा स्टेज पे।
तो जी बिल्कुल, तो कादर ख़ान साहब की आवाज़ में मेरे को कमांड है, तो उनके इंटरव्यूज़ देखना, उनके फिल्म्स देखना, वो बहुत अच्छे राइटर थे और उनको देखना मतलब वो एक अपने आप में इंस्टीट्यूशन है कि जो कोई भी अगर कुछ सीखना चाहता है एक्टिंग से रिलेटेड, स्क्रिप्ट से रिलेटेड या टाइमिंग से रिलेटेड, तो कादर ख़ान साहब की मूवी देखना, उनके इंटरव्यूज़ को देखना, उनको फॉलो करें तो आपको ये चीज़ों में बहुत सारी आपको हेल्प मिल सकती। तो मैं कादर ख़ान साहब को, जॉनी लीवर साहब को और जो भी हमारे कॉमेडियंस है और फिल्मी एक्टर्स है जो कॉमेडी करते हैं स्क्रीन पे, उनको मैं बहुत फॉलो करता था। तो देखते देखते एक छोटे छो, मैं छोटे छोटे आइडिया से शुरू करा, ऐसा नहीं कि स्टार्ट होते ही स्क्रिप्ट लिखना शुरू कर दिया, नहीं, एक बार एक आइडिया लिया, अरे भाई इन्हें आके ऐसा बोल रहा तो इन्हें आगे वाला ऐसा बोल रहा, इन्हें उसको थप्पड़ मार के चल जा रहे, तो कोई हंस दिए, अरे अच्छा है, वहाँ से ऐसा शुरुआत करें। पहले तो हम लोग एक साल दो साल तो स्क्रिप्ट लिखते नहीं थे, मतलब थॉट्स ले लेके काम करते थे कि ऐसा बना रहे, एक भैरा है तो उन्हें कैसा रिएक्ट करेंगे। आप लोगों से भी बहुत कुछ सीखे क्योंकि आप लोगों के कई सारे आइटम्स हैं, तो वो आइटम से आइडिया लेते थे हम लोग, कॉपी करने की कोशिश नहीं करते, हम लोग आइडियाज़ लेते हैं।
कि आप बोले हुबहू हम बोल देंगे, फिर वो हमारे में फ़र्क नहीं होगा। हम आपसे इंस्पिरेशन लेते, आपसे आइडिया लेते, आप ये करें जानी भाई ये करें, ये को अगर अपन ऐसा करके अपन थोड़ा ऐसा करें तो थोड़ा तो भी हंसी आ सकती, जानी भाई ये बोले तो इतनी हंसी आई, अपन थोड़ा इसको ऐसा करें, तो हम लोग आइडियाज़ लेते हर जगह से। तो वैसा करके हम लोग स्टार्ट करें और एक दो साल तो मतलब आइडियाज़ लेके जाके एकदम रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर देते थे। वहाँ से पब्लिक को पसंद आना शुरू हुआ। सबसे बड़ी बात यह है कि ऑडियंस को आपके पसंद आना चाहिए आप जो भी काम कर रहे हैं। और हमारी ख़ास बात ये रही, आज भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे को यूट्यूब पे और फेसबुक पे ये कमेंट आते हैं कि भाई आपकी जो कॉमेडी है उसमें थोड़ी सी भी वल्गैरिटी नहीं होती, पूरे फैमिली साथ में बैठ के देखती है। और और मेरी जो पर्सनली ऑडियंस है, नूर भाई का जो मेरा कैरेक्टर है, उसकी जितनी भी पर्सनल ऑडियंस है वो सिर्फ और सिर्फ ज़्यादातर अक्सरियत में बच्चे उसको फॉलो करते हैं। कभी भी मेरे को कोई बड़े मिलते हैं तो मेरे दूसरे एक्टिंग के बारे में या मिमिक्री के बारे में तारीफ़ करते, वो लोग जब तारीफ़ करते तो अपने बच्चे का नाम लेके मेरे को, अरे भाई हमारा बच्चा वो नूर भाई के लगा के दियो बोलता। तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है कि हम ऐसी कॉमेडी नहीं कर रहे कि, कि घर वाले देख के अरे क्या देख रहे बंद करो, क्योंकि उन लोग को भी मालूम है कि कोई वल्गैरिटी, कोई डबल मीनिंग डायलॉग या फिर कोई ऐसी गंदी चीज़ हम लोग उसमें नहीं रखते। तो ये हमारी एक बहुत एक ख़ास बात हो गई समझिए।
शहबाज, जब आपने <clears throat> ख़ादर खान साहब का नाम लिया और बहुत अच्छी मिमिक्री आप बहुत अच्छा करते हैं, मैं ख़ुद जानता हूँ क्योंकि कई स्टेज शोज़ <clears throat> आप और हम मिल के कर चुके हैं, तो मैं चाहता हूँ कि हमारी ऑडियंस क्यों महरूम रहें, तो ख़ादर खान साहब का वो वेरिएशन बताइए।
जी बिल्कुल। बिल्कुल
अगर वो अगर विलन का कैरेक्टर निभाते हैं या कॉमेडियन का, तो उनकी वॉइस जो होती है बिल्कुल डिफरेंट होती है, तो वो आप ज़रूर सुनाइए।
बिल्कुल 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 अलग अलग वेरिएशंस होते हैं ख़ादर खान साहब की आवाज़ में। एक तो डायलॉग ये है ख़ादर खान साहब का, <coughs> क्या कहा, मेरे खून से गली कूचों को सुर्ख कर दिया जाएगा। अरे क्या इसका खून किसी साहूकार के पान की पिचकारी है? अरे क्या तुम्हारी जिंदगी जिंदगी हमारी जिंदगी बीमारी है? तुम्हारा खून खून हमारा खून पानी है, तुम्हारा नाम नाम हमारा नाम गाली है। तुम करो जुल्म तो वो सरकारी है और हम करें फरियाद तो वो गद्दारी है। अरे हम नहीं तीर और तलवार से मरने वाले, कत्ल करना है तो बस एक तिरछी नजर काफी है। ए, क्या मुसीबत है यार, साला दिन में बाप सोने नहीं देता, रात में औलाद सोने नहीं देती, साला जाए तो जाए किधर।
<laughs> बहुत ज़बरदस्त।
Thank you
<laughs> अच्छा शहबाज, आपने नूर भाई का जो जिक्र किया है और काफ़ी पॉपुलर रहा ये कैरेक्टर, तो ये जो आप वीडियोस बनाते थे उमन, नूर भाई से पहले आपने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, तो ये नूर भाई का जो कंटेंट है, नूर भाई का जो कैरेक्टर है, उसको किस तरीके से आपने डेवलप किया है, उस बारे में ज़रूर बताइए।
जी। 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 सर आ, हम लोग जहाँ पर रहते हैं, लोकल हमारा जो एरिया है जहाँ पर हम लोग रहते हैं, <clears throat> वहाँ पर सबसे बड़ा सपोर्ट मेरे को वहाँ का भी है। क्यों?
अच्छा।
क्योंकि मेरे को वहाँ से ऑब्जर्वेशन मिलती है कैरेक्टर करने के लिए। कोई जो भी वहाँ के लोगों को, हमारे आसपास वाले, जो हमारे बस्ती वाले, हमारे शहर वाले, उनको मैं ऑब्जर्व करता हूँ। वो लोग का बहुत बड़ा सपोर्ट है। मैं और आज के आपके प्रोग्राम के थ्रू मैं उन सभी का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उनका भी मेरे लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। तो उन लोग को देख देख के ऑब्जर्व करते करते मैं इतने जो भी कैरेक्टर किया हूँ, वो लोग का बहुत बड़ा उसमें हाथ है। तो नूर भाई का जो कैरेक्टर की शुरुआत हुई, हमारे पास एक एक साहब थे जो थोड़ा हर चीज़ में मतलब अपनी सही बोलते थे वो। अरे मैं ये गाड़ी ले, अरे वो गाड़ी कुछ भी नहीं है जी, मैं लिया दे वो गाड़ी, वो देखो। अरे हमारे घर, हमारे हम लोग घर लिए भाई, अरे वो घर कुछ भी नहीं है जी, मैं तो बिल्डिंग लेने वाला हूँ। तो वैसा वो आदमी मतलब अपनी बात सही बोलता था। तो उनसे हम आइडिया लिए कि ऐसा सही बोलते हैं। उसके बाद हम लोग उसको कैरेक्टर डिज़ाइन करें कि हमारा, हम पहले से मेरा मानना एक है जानी भाई कि मेरा इसमें एफर्ट क्या है। अगर मैं किसी का हूबहू लेके उसको बोल दे रहा हूँ तो मेरा उसमें कुछ भी नहीं है, मैं सिर्फ उसको कॉपी कर रहा हूँ। इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, मैं क्या जान डाल सकता हूँ, मेरा क्या टैलेंट है, जान इन द सेंस कैरेक्टर में वो क्या उठान ला सकता हूँ, तो मेरा इसमें क्या है योगदान बोलिए आप, तो अपना क्या है वो मैं ज़्यादातर फोकस इस पर रहता है। किसी कन से कुछ भी उठा लिया, कॉपी मार दिया, बोल दिया, नहीं, मैं अपने तरफ से क्या दे रहा हूँ, मेरा टैलेंट क्या है इसके अंदर बीच में। तो वो कैरेक्टर को हम लोग ऑब्जर्व करें, ऑब्जर्व करके उसके बाद फिर सोचे कि नहीं, इसको एक हैदराबादी टच, अपना जो एक कैरेक्टर्स है, पान वगैरह खिलाना, सर पे टोपी और ढीले कपड़े पहन लेके साइकिल पे निकलना, चेतक पे, एंटिक उनके लिए कुछ ऐसे चीज़ें, वैसा करके हम लोग डिज़ाइन करें और पब्लिक को बहुत पसंद आते गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसको हम लोग डे बाय डे इम्प्रोवाइज़ करते जा रहे हैं और इंशाल्लाह अभी लिख जाए कि आगे मॉडर्न भी बनाएंगे नूर भाई को।
<laughs> हाँ, जब आपने मॉडर्न की बात की तो देखिए शहबाज, आप माशाल्लाह इतने हैंडसम हैं आ, और जवान, तो वो जो कैरेक्टर है वो बिल्कुल एक एजेड कैरेक्टर है, है ना?
अल्हम्दुलिल्लाह, thank you. बिल्कुल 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 जी।
उसको जो आपने स्केच किया है, फिर उसको बखूबी निभाया है, कभी आपके जहन में ये बात पली नहीं होगी कि भाई मैं तो एक नौजवान हूँ, इस कैरेक्टर को निभा के मेरा इमेज बिल्कुल इस तरफ हो जाएगा?
नहीं नहीं सर, नहीं सर, मैं इमेज के बारे में कभी मतलब कोई अच्छा काम कर रहा हूँ तो मैं इमेज के बारे में नहीं सोचता। हाँ, मैं अगर कोई डबल मीनिंग डायलॉग बोल रहा हूँ या फिर कुछ गलत काम कर रहा हूँ तो जब मैं इमेज के बारे में सोचता हूँ।
नहीं नहीं, मैं मैं मेरा सवाल ये था कि देखिए, मैं मैं आपके जवाब से पहले मैं ज़रूर बताऊंगा कि भाई देखिए, हर जो नौजवान होता है कि वो एक हीरो के तौर पे पेश होना चाहता है, लेकिन आपने उस चीज़ को बिल्कुल हटा दिया और इस कैरेक्टर को जो निभाया है वो बहुत बड़ा चैलेंज था।
बिल्कुल, मैं बिल्कुल अपने आप को, जी बिल्कुल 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 जानी भाई, मैं आपके सवाल का ये जवाब ये दूंगा कि मेरे को, मैं कभी ज़िंदगी में ये नहीं सोचा और ना मेरी सोच है ना आगे भी रहेगी कि मैं हीरो हूँ, ना मैं कभी हीरो बनना चाहूँगा।
जी। अच्छा।
मैं आर्टिस्ट बनना चाहता हूँ।
आर्टिस्ट, कलाकार, कलाकार वो होता है जो हर कैरेक्टर करता है। हीरो मतलब उन्हें हीरो ही बन जाएगा। फिर एक हीरो जो होता है हीरो ही का काम करेगा, उन्हें दूसरा काम नहीं करेगा, हीरोगिरी ही करेगा उन्हें। आर्टिस्ट जो होता है वो 25 आप उससे कैरेक्टर करवा सकते हैं, विलन बना दे सकते हैं आर्टिस्ट को, आप हीरो बना दे सकते हैं, आप उसको बाप बना सकते हैं, बेटा बना सकते हैं। हीरो को आप ज़्यादा उसको इस्तेमाल नहीं कर सकते, आप बेटा बना सकते, बाप नहीं बना सकते हीरो को।
जी।
तो मैं कभी भी आर्टिस्ट बनना चाहता हूँ और इसलिए वो नूर भाई का जो कैरेक्टर है, जैसा कि आप बोले कि एक एजेड कैरेक्टर दिखता है, और मेरे से जितने भी लोग मेरे से लाइफ मिलते हैं, मुलाकात जिन लोगों से होती है या कोई नए लोग कभी मेरे से मिलते तो हमेशा ये बोलते अरे अरे भाई आप तो एकदम यंग है, अरे कितने इसमें अलग दिखते हैं भाई आप, बहुत खूबसूरत है आप। मैं बोला अरे भाई इसमें बदसूरत दिखता हूँ क्या? तो वो कैरेक्टर में मतलब ये दिख के आता है कि मतलब एजेड कैरेक्टर है, थोड़ा मतलब उम्र अच्छी है वो कैरेक्टर की। तो वो कैरेक्टर में इसलिए हम लोग एक तो उसमें फ़ायदा भी है कि एक लॉन्ग टाइम कर सकते हैं, इंशाल्लाह अल्लाह ताला हयात दिया तो उसको लॉन्ग टाइम कर सकते हैं, क्योंकि एक जवान कैरेक्टर को आप लॉन्ग टर्म नहीं लेके जा सकते, क्योंकि कुदरत आपको इस बात की इजाज़त नहीं देती, क्योंकि इंसान को ऊपर वाले ने जो तरीक़े जो बनाया है तो उसमें एज के हिसाब से उसकी हर चीज़ कम होती है या ख़त्म होती है, चेहरा हो, बाल हो, आँख हो, खूबसूरती हो, एज के हिसाब से ख़त्म होती है।
बेशक।
तो हम पहले से ही उसको एक एजेड कैरेक्टर रखेंगे तो थोड़ा लॉन्ग टाइम चला सकते हैं, थोड़ा ये एक <laughs> पॉलिसी समझिए आप <laughs> हम अपने फ़ायदे के लिए।
अरे बहुत अच्छी बात है, आपने बहुत अच्छा फ़ायदा सोच रखा है।
<laughs> Thank you.
तो लेकिन शहबाज, हर यूट्यूब चैनल में एक कैरेक्टर होता है जो जान डालता है, जबकि मेहनत तो सारी टीम करती है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
इस बारे में आप क्या कहेंगे?
बिल्कुल, देखिए टीम वर्क के बगैर काम कभी भी नहीं होता जानी भाई, ये चीज़ आपका भी मानना है, क्योंकि आपके भी हम लोग जब शो देखते थे, आज भी देखते, साथ में भी करते हैं, तो आप अकेले शो नहीं करते, आपके पीछे पूरी टीम होती है, चाहे वो लाइटिंग सेटअप करने वाली टीम हो, स्टेज डालने वाली टीम हो, चाहे बैकग्राउंड संभालने वाली टीम हो, चाहे म्यूजिशियंस हो, जो भी हो, टीम के बगैर काम नहीं होता। तो मेरा भी मानना ये है, और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी भी टीम है, जैसा कि आप सभी जान आप जानते हैं माशाल्लाह, और बहुत अच्छी टीम है, सब सपोर्टिव है और एक दूसरे को एंकरेज करने वाले हैं, एक दूसरे का साथ देने वाले।
बेशक।
कोई कभी ऐसा नहीं करे भाई मैं वो कैरेक्टर नहीं करता हूँ, मैं ये कैरेक्टर नहीं करता हूँ। तो ये हमेशा से अ, अल्लाह का करम है कि बहुत अच्छी टीम मिली, दुआ करिए इंशाल्लाह आगे भी ऐसी अच्छे से टीम काम करते जाए।
बेशक।
तो टीम के बगैर तो काम मुश्किल है, और दूसरे भी यूट्यूबर्स हैं जो लोग भी अच्छा काम करते हैं साथ में टीम बना करी, तो टीम वर्क के बगैर तो ये जो प्रोफेश ये जो प्रोफेशन है सर, इसमें टीम के बगैर आपको काम नहीं होगा।
नहीं, टीम तो अब आपकी काम कर रही है और आप टीम का साथ दे रहे हैं, वो लोग भी साथ दे रहे हैं।
जी।
मेरा सवाल ये था कि जो कैरेक्टर होता है वही चैनल को चलाता है, जबकि मेहनत तो सभी लोग कर रहे हैं।
जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, इसमें क्या है सर, ये किस्मत की बात है सर।
कैरेक्टर चलना और कैरेक्टर यूट्यूब चैनल को चलाना ये किस्मत की बात होती है। मैं ये एक नूर भाई का मेरा कैरेक्टर आप पब्लिक में मशहूर है कि नूर भाई का कैरेक्टर, इससे पहले मैंने कई सारे कैरेक्टर किए जो फ्लॉप हो गए,
वही कह रहा था मैं।
कई सारे कैरेक्टर करा मैं, जिसमें डॉन का रोल मैं करा, बहुत अच्छे अच्छे उसके वीडियोस बनाया, जिसमें भाई का रोल है, एक, एक पागल का रोल है, बहरे का रोल है, ये वो कैरेक्टर्स फेमस नहीं हुए।
हाँ,
तो ये आपकी किस्मत की बात है या ऑडियंस के प्यार की बात है। इसमें चाहे टीम वर्क कर लो चाहे सोलो वर्क कर लो, कुछ होने वाला नहीं। जब तक पब्लिक को जो चीज़ एक्सेप्टेड नहीं है उस वो पब्लिक का है सर। वो तो
एक सवाल यहाँ पर जुड़ता है कि आप इतनी अच्छी मिमिक्री करते हैं, इतने अच्छे वीडियोस बनाते हैं, तो बाहर से यानी गल्फ़ वगैरह से भी आपको कॉल आए होंगे, कहाँ कहाँ आपने परफॉर्मेंस किया है विदेशों में?
बहुत सर सर अभी मैं अभी तो एक ही कंट्री में परफॉर्म किया हूँ और हमारे बहुत सारे प्लान थे 2020 में, लेकिन ये पैंडमिक की वजह से हम लोग के पूरे शोज़ कैंसिल हो गए और कुछ भी हम लोग फिर नहीं जा सके।
अच्छा।
एक शो हम लोगों ने आउट ऑफ कंट्री किया था जो कि ह्यूज शो था और अल्हम्दुलिल्लाह मैं पहला ही शो करा बाहर और बहुत ही बड़ा शो करा था, जो कि था मशहूर गुलाटी सुनील ग्रोवर के साथ हम लोग का लाइव शो था, जिसमें सिर्फ सुनील ग्रोवर और हम लोग ही परफॉर्म करने वाले थे, दूसरे कोई आर्टिस्ट नहीं थे, ना ही कोई सिंगर, कुछ भी नहीं। तो वो सुनील ग्रोवर और हम लोग ही परफॉर्म करें नूर भाई के साथ।
अच्छा,
नूर भाई का परफॉर्मेंस था सुनील ग्रोवर के साथ। और मैं आपको ये बता दूं कि मेरे पास इंस्टाग्राम पे वीडियोस भी अपलोड है कि जो भी शॉर्ट्स लिए हम लोग सुनील ग्रोवर के साथ, मशहूर गुलाटी का कैरेक्टर उनका बहुत मशहूर है, तो उन्होंने मेरे को नूर भाई के नाम से ही पुकार रहे थे, नूर भाई कहाँ है, नूर भाई, नूर भाई, नूर भाई।
जी जी, अच्छा। <laughs>
तो ये कैरेक्टर भी फेमस हुआ और उनके साथ करने से बहुत अच्छा रिस्पांस भी मिला। क़तर में हम लोगों ने लाइव शो किया था, बहुत सक्सेसफुल गया शो और बहुत ही बेहतरीन हुआ। और सुनील ग्रोवर साहब के बारे में भी ये कहूँगा कि बहुत ही डाउन टू अर्थ इंसान है, क्योंकि हम लोग जब शो था तो एक दो दिन पहले चले गए थे, तो सुनील ग्रोवर साहब भी दो दिन पहले आए थे, एकदम रिलैक्स, कोई एटीट्यूड नहीं है कि मैं स्टार हूँ, अरे मैं मशहूर गुलाटी हूँ, सुनील ग्रोवर हूँ, नहीं, एकदम रिलैक्स होके हम लोग के साथ फिर के चलो यहाँ जाएंगे वहाँ जाएंगे। वहाँ पर वहाँ की गवर्नमेंट की तरफ से भी हम लोग को इनवाइट किया गया था म्यूज़ियम में, नया म्यूज़ियम ओपन हुआ था जब क़तर में, आ, तो म्यूज़ियम में गए, एकदम रिलैक्स फिर रहे साथ में, जैसा दोस्त अहबाब जैसा फ्री हम लोग जैसा फिरते हैं, चलो पट्टे वहाँ देखेंगे, वैसे ही फिर रहे थे हम लोग।
बिल्कुल बिल्कुल सही है,
तो बहुत मज़ा आया, बहुत ग्रेट पर्सनालिटी है वो।
क्या बात है। तो बहरहाल थोड़ा सा आपको हम यहाँ पर रोकेंगे।
जी सर।
तो नाज़रीन आप कहीं जाइएगा नहीं, मिलते हैं एक मुख्तसर से वक्फे के बाद।
वक्फे के बाद आप सभी का हम खैर मकदम करते हैं। ब्रेक से पहले हमने शहबाज खान से आ, अपने करियर के मुतालिक बहुत सारी चीज़ों के बारे में जाना। अभी हम बात करेंगे फ़िल्मों के मुतालिक। वैसे आपने बहुत सारी फ़िल्मों में अलग अलग किरदार निभाए हैं, तो इसकी जो शुरुआत हुई वो कैसे शहबाज, हमें बताइए।
बिल्कुल। आ, इसकी शुरुआत हुई थी स्टेपनी फिल्म से। हैदराबाद की हमारी जो मूवी है स्टेपनी, उसमें मैं एक वेटर का कैरेक्टर किया था, जो एक छोटा कैरेक्टर था, उसमें मैं मिमिक्री ही किया था और बहुत उसको अप्रिसिएशन मिला, बहुत उसको अच्छा रिस्पांस मिला। और उसके बाद सेकंड मेरी फिल्म थी गैंग्स ऑफ हैदराबाद, टाइगर सुल्तान और दुबई रिटर्न्स। कलर फ़ोटो में तो मैं लीड रोल मेरे को दिया गया था, मैं और जीशान जामास जाबास। Colour photo, Hyderabad Nawabs two.
जी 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 बिल्कुल।
जी
हाँ, लेकिन शहबाज, आपने जो अलग अलग तरह के किरदार निभाए हैं, लेकिन आपके दिल में भी एक ख्वाहिश रही होगी जब आपने फिल्म से जुड़े तो कि भाई ये कैरेक्टर मैं करूँगा, इस टाइप का कैरेक्टर मुझे मिलना चाहिए, वो थोड़ा सा हमारी ऑडियंस को बताइए।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल। हाँ, जैसे कि थोड़ा नेगेटिव रोल्स का रहता है किसी को भी कि मतलब ऐसा मैं इसको ऐसा कर सकता हूँ, और थोड़े पॉजिटिव कैरेक्टर रोल्स का रहता कि हीरो रोमांटिक है या फिर कुछ ऐसा, जैसे शाहरुख खान साहब, सलमान खान और अक्षय कुमार, जो रोमांटिक सीन्स या फिर जो एकदम रोमांटिक मूवीज़ करते वैसे टाइप के, या फिर आमिर खान टाइप वाले, जैसे थ्री इडियट्स है और जो भी उनके फिल्म्स रहते एकदम एक यूनिक उसके लिए तैयारी करके प्रिपरेशन करके बिल्कुल कैरेक्टर में ढल के वो करते हैं। और जैसे कि अभी पूरे वर्ल्ड में चर्चा है के जी एफ का, वैसे टाइप का कुछ कैरेक्टर, तो ऐसे टाइप के कैरेक्टर मिले तो मज़ा आता करने में और बहुत अच्छा रिस्पांस भी मिलता ऑडियंस का, और अपने को भी करने के लिए उसमें बहुत सारे चीज़ें होती हैं कि आप क्या कर सकते हैं, आप बताइए एक्टिंग क्या करते हैं आप।
नहीं, लेकिन शहबाज देखिए, हर आर्टिस्ट का एक ग्राफ होता है, हाँ, कि भाई मैं इस टाइप का कैरेक्टर करूँगा, लेकिन आप तो मुसलसिल अपनी लिस्ट दे बैठे कि भाई मैं ऐसा करूँगा वैसा करूँगा।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी हाँ।
भाई अगर प्रोड्यूसर देख रहे हैं या डायरेक्टर देख रहे हैं तो भाई कोई एक <laughs> एक आध कैरेक्टर वो आपको देगा, ना कि भाई आपको अक्षय कुमार बना देगा या शाहरुख खान बना देगा, ऐसा नहीं है।
वही सर। जी, बुला लेना। बिल्कुल। जी। हाँ। बिल्कुल।
कोई एक आपके जहन में एक चीज़ पलती होगी ना।
बिल्कुल। नहीं सर, मेरे जहन में कोई एक चीज़ पर्टिकुलर मेरे को यही करना है नहीं, वो एक चीज़ में ये लिस्ट में एक चीज़ में अगर मैं जवाब दूँ बोलता तो मेरे को सिर्फ एक ही है कि एंटरटेनमेंट करना है बस, कि कोई हीरोइज्म या विलनिज्म ऐसा नहीं, कि पब्लिक एंटरटेन होना, कि लोग जब देखे तो उनका थोड़ा स्ट्रेस कम होना, उनके चेहरे पे मुस्कुराहट आना, उनको एक सुकून दिखना, अरे भाई इसका वीडियो देखे, इसकी फिल्म देखे तो अरे भाई चलो थोड़े इसका लगाएंगे आज।
अच्छा,
कई सारे लोग मिलते हैं और ये बोलते हैं कि अरे भाई आपके वीडियो मैं रात में बैठ के देखता हूँ सुकून से, कभी टेंशन में रहा। अभी मैंने हाल ही में एक आ, हमारे इंटरनेशनल क्रिकेटर जो है हैदराबाद से मोहम्मद सिराज, उनका इंटरव्यू किया हूँ नूर भाई के स्टाइल में। तो उन्होंने भी ये बताया कि हम जब थोड़ा सा कुछ ऐसा रिलैक्सेशन के लिए होना था, कुछ इंटरटेनमेंट, तो आपके वीडियोस लगा के देखते। तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट है। तो मैं सिर्फ इंटरटेनर बनना चाहता हूँ सर, उसमें कोई भी ग्राफ मेरे को मिले मैं कोशिश अपनी पूरी करूँगा।
नहीं लेकिन शहबाज, जब आप काफ़ी देर से हमसे बात कर रहे हैं, लेकिन नूर भाई वाला वो आइटम या वो कैरेक्टर, आप ज़रूर वो आइटम ज़रूर सुनाएं।
जी बिल्कुल सर। <laughs> नूर भाई का जो है सर, उनके कई सारे पंच लाइन ज़्यादा होते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
नूर भाई का स्टाइल जो है सर, उनको लोग ज़्यादातर आगे सवाल पूछते, तो उन्हों उनको जवाब नहीं आता, तो जो मुंह को आ रहा, जो जहन में आ रहा, वो सवाल बोल देते हैं।
अच्छा। अच्छा।
अब जैसे कि कोई आगे पूछा, नूर भाई ये ससुराल को इंग्लिश में क्या बोलते होंगे? ससुराल को इंग्लिश में हेल बोलते हैं मियाँ। अरे भाई हेल तो दोज़ख को बोलते ना। हाँ मियाँ, ससुराल क्या दोज़ख से कम रहता, ऐसे टाइप के। अब कोई आगे पूछा, नूर भाई एक पुरानी मिसाल है उस्ताद, वो कई को बनी होंगी, उसका मतलब क्या है ज़रा बोलो मेरे को। क्या है बोलो? जिसकी लाठी उसकी भैंस। एकदम आसान है। एक बार एक आदमी खेत में हल चला लेते जा रहा था, तो उसको एक लाठी मिली।
अच्छा।
उन्हें इधर दूर इधर उधर देखा, कोई भी नहीं दिखे उसको। अरे किसकी है कि लाठी को भी मिले तो दे देंगे बोल के ना आगे गया। फिर आगे गया तो उसको एक भैंस मिली, इधर उधर देखा कोई भी नहीं दिखे। तो जब उन्हें सोचा अच्छा तो ये जिसकी लाठी है उसकी भैंस होंगी बोल के, वहां से मिसाल बन गई सो है ये।
<laughs> अच्छा।
ऐसे टाइप के है सर, छोटे छोटे गैग्स होते हैं उनके नूर भाई के। कोई भी कुछ भी सवाल पूछा तो उनको जवाब देता। आप कुछ भी एक सवाल पूछिए, अब मैं नूर भाई के स्टाइल में उसका जवाब देता हूँ। कोई भी आपका कुछ भी सवाल।
अच्छा, इधर उधर कहीं को फिर रहे हैं नूर भाई?
फिरना पड़ता, चार जगह फिरे तो कुछ ना कुछ कारोबार होता। अब आप आज माशाल्लाह आप भी फिरते ना साहब,
अरे नहीं, मेरा फिरना अलग है, आपका फिरना अलग है।
आपसे इंस्पायर होके हम भी फिर रहे साहब, बड़ों के नक्शे कदम पर छोटे चलते।
ऐसा? <laughs> अच्छा।
तो स्पॉन्टेनियस सर, ये कुदरती तौर पे कोशिश करते हैं हम लोग स्पॉन्टेनियस देना है कि पूरा।
अच्छा, क्या बात है, बहुत अच्छी।
जी हाँ।
आजकल कंटेंट कॉमेडी चल रही है,
कंटेंट सर, आजकल कंटेंट आपको देना बहुत ज़रूरी है, उसके पीछे मेहनत करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ऑडियंस आजकल सेकंडों में पकड़ लेती है आपको।
ज़रूरी है,
अगर आप कहीं पुराना जोक बोलेंगे तो ऑडियंस आपको कमेंट कर देगी ये जोक इनका है।
सही है,
और आजकल कॉपीराइट्स भी आ जा रहे हैं, अगर आप किसी का कॉपीराइट कंटेंट डालेंगे तो क्लेम आ जाता आपके ऊपर, आपका वीडियो उड़ सकता और या फिर आपको उसको कंपलसेशन देना पड़ता आपको। तो इसीलिए अपना ओन कंटेंट बनाने से आपको ऑडियंस भी जेन्युइन मिलती है और अपने को एक सेटिस्फेक्शन रहता सर कि अरे भाई ये मैं बनाया तो इतने लोग लाइक करें। अगर आप किसी दूसरे का आइटम लाके या दूसरे की कुछ जोक लाके या दूसरे की कुछ स्क्रिप्ट लाके आप बोलेंगे, आपको व्यूज़ तो मिल जाएंगे, आपको पैसे तो मिल जाएंगे, लेकिन आपके दिल में सेटिस्फैक्शन नहीं रहता। अरे मेरा कुछ भी नहीं है इसमें, मैं किसी कन से चुरा के लाके बोल दिया, मैं सिर्फ सप्लाई कर दिया, बस मेरा अपना कुछ भी क्रिएशन नहीं है इसके अंदर। तो वो चीज़ मेरे को पर्सनली मैं यही बोलना चाहूँगा कि जितने भी आ, हमारे देखने वाले हैं तो आप लोग अपना ओन कंटेंट बनाने की कोशिश करिए, दूसरों का देखिए, सबका सबके पास वीडियोस जो भी आप विजुअल्स देखते हैं, सब जगह देखिए, उनसे आइडिया लीजिए। किसी का कंटेंट अगर आपको पसंद आ रहा है, ये मैं ऐसा करूँगा, तो उनसे आइडिया लीजिए। आप आप हूबहू किसी का एक डायलॉग सुन के, हूबहू किसी का बोल के अपने आप कंटेंट इसको बोल रहे, वो नहीं है सर, वो गलत है।
मुख्तलिफ़ कैरेक्टर्स फ़िल्मों में निभाए हैं, जो कैरेक्टर आपको सबसे ज़्यादा पसंद आता हो उस बारे में हम बात करेंगे।
जी। फिल्मों में जो मैं कर दिया, आ, उसमें एक बहुत अच्छा कैरेक्टर था सर, मेरे को जो मज़ा भी आया उसमें दुबई रिटर्न में, कि एक दोस्त कम एक मैनेजर टाइप का एक कैरेक्टर था वो, या एम्प्लॉय टाइप का, एक कॉफ़ी शॉप में काम करते, उनका ओनर भी है, तो दोनों की दोस्ती भी है, दोनों एक दूसरे को, एक लड़की अगर कोई खूबसूरत आती तो ओनर बोलता रहे क्या पुट्टी है, बाप बोलते नहीं भी, और अरे हाँ भाई ज़बरदस्त है, इन्हें तेरी भाभी, हाँ मैं पहले देखा हम तेरी भाभी है।
हाँ जी हाँ बिल्कुल। जा। हम्म।
तो ऐसे टाइप का वो कैरेक्टर था, एक फनी कैरेक्टर था जिसमें करने के लिए बहुत कुछ था। तो वो कैरेक्टर मेरे को बहुत पसंद आता सर कि मैं जो किया हूँ, और अजीज़ नासिर साहब मेरे को कैरेक्टर दिए, उनका भी मैं thank you कहूँगा, गुल्लू दादा साहब का भी thank you कहूँगा, वो कैरेक्टर मेरे को दिए, वो कैरेक्टर में मेरे को बहुत मज़ा आया।
जबकि आपने एक विलन का कैरेक्टर भी निभाया था, जबकि आप बता रहे हैं कि मैं एक एंटरटेनर के तौर पर ही रहूँगा, लेकिन ये रोल आपने कैसे कबूल किया?
<clears throat> जी बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल सर। आ, जी सर, जैसा कि मैं आपको बताया, एक एंटरटेनर हूँ सर मैं, पब्लिक को बस एंटरटेन करना है मेरे को, हीरोइज्म या विलनिज्म या कुछ भी नहीं, बस एक एंटरटेनर।
नहीं नहीं छह बार
तो इसलिए एंटरटेनर के जोन में सर ये सब कैरेक्टर्स आ जाते हैं, विलन भी आ जाता आपको, एक नेगेटिव कैरेक्टर भी, मतलब वो एंटरटेन कर रहा है आपको।
नहीं, तफरी फराम करना इन द सेंस, भाई उर्दू में तो यही है ना कि तफरी फराम करना है, तो भाई देखिए तफरी आप एक विलन तो
बिल्कुल। जी, तफरी बिल्कुल नहीं सर, मैं विलन, मैं तफरी आपको उसमें कैसा दे सकता हूँ, क्योंकि अगर एक हीरो के सामने विलन होगा तो एंटरटेनमेंट होगा पब्लिक का।
कैसे एंटरटेनमेंट होगा जबकि लड़ाई होगी, उसे बहस होगी, तो कहाँ लोगों लोगों में तो एक देखिए एक नई चीज़ पैदा होगी ना।
अब एक जी उसमें लड़ाई होगी, लोग बिल्कुल।
हाँ
उसमें कैसा होता है सर, एंटरटेनमेंट मैं ही करना ये ज़रूरी नहीं है।
अच्छा।
अब एक फिल्म बनाने के लिए, एक वीडियो बनाने के लिए चार कम मिनिमम एक चार आर्टिस्ट जहाँ पर प्ले कर रहे हैं, तो उसमें ज़रूरी नहीं है कि चार अच्छे हैं तो एंटरटेनमेंट हो रहा। उसमें एक बुरा है, एक बुरे को एक अच्छा कुछ बोल रहा, दोनों की कन्वर्सेशन हो रही तो पब्लिक एंटरटेन होती है।
ओके।
तो एक विलन का कैरेक्टर भी एंटरटेनर है, क्योंकि जब हीरो उसको मारेगा, उसको सबक देगा, या वो समझ जाएगा नहीं समझेगा, वो उठा के लेके जा रहा, हीरो उठा के, हीरो पकड़ के ला रहा, तो ऑडियंस हीरो के ऊपर तालियां मारी।
अच्छा।
लेकिन अगर वो विलन नहीं है तो हीरो का वहाँ पर जो बिल्डअप आना है वो नहीं आ सकता, क्योंकि विलन लेके जाएगा तो हीरो उठा के लाएगा।
अच्छा, तो आपका मानना ये है,
जी। बस एंटरटेनर का काम है कि एंटरटेन करना, चाहे वो कौन से भी जोन में हो। अगर मैं अगर विलन का कैरेक्टर करूंगा तो हीरो का कैरेक्टर उठ सकेगा, हीरो अच्छे से अपना कैरेक्टर कर सकेगा, विलन को मार के हीरो ला, वहाँ एंटरटेनमेंट होता पब्लिक का। तो विलन नहीं रहेगा तो उसको मार नहीं सकेगा फिर हीरो।
तो मतलब आपके जहन में मैं हीरो नहीं बनूंगा, बल्कि सिर्फ जो भी है मैं कैरेक्टर निभाऊंगा।
नहीं नहीं, हीरो नहीं, विलन नहीं, कैरेक्टर निभाऊंगा, बस एंटरटेनर बनूंगा सर, मैं एंटरटेनर हूँ मैं।
इंटरटेन करूँगा बस।
नहीं, जबकि तो आपको जो है अलग अलग चैनल्स में आप मुख्तलिफ़ कैरेक्टर निभाते हैं, लेकिन हम देखते हैं कि आप फ़िल्मों में यानी उस तरह का रोल आपको मिला नहीं है या फिर आप करने की कोशिश नहीं की है।
बिल्कुल। जी। जी बिल्कुल। दो तीन फिल्में ही ऐसे हैं सर जिसमें मेरे को मतलब एक सेटिस्फाई सेटिस्फाई रोल मिला, और दूसरे जो फिल्म है मैं ये नहीं कहूँगा वो सेटिस्फाई मैं उससे नहीं हूँ, क्योंकि मेरे को अपना टैलेंट बताना था। वो भी रोल मेरे लिए बहुत बड़े हैं, क्योंकि जब मेरे को कुछ भी मेरे पास प्लेटफॉर्म नहीं थे तो वो रोल मिले मेरे को। ऐसा नहीं कि वो रोल अरे मैं वो अपने समझ के नहीं थे, वैसा नहीं, वो रोल भी मेरे लिए बहुत बड़े थे। और एक, एक सलाम ज़िंदगी एक फिल्म आई थी सर, उसमें भी मेरा कैरेक्टर था, लेकिन वो मैं कादर खान साहब की कॉपी करा था उसमें, पूरी कादर खान साहब की मिमिक्री थी उसमें।
अच्छा,
वो वो भी एक कैरेक्टर मेरे को बहुत अच्छा दिखा, सेटिस्फाई होता, क्योंकि कादर खान साहब को मैं प्रेजेंट कोशिश कर रहा हूँ उनके अंदाज प्रेजेंट करने की, वो कैरेक्टर मेरे को एक बहुत पसंद आया था।
नहीं, हालिया एक फिल्म जो रिलीज़ हुई है खोटे सिक्के, जिसमें आपने नूर भाई का कैरेक्टर निभाया है, उस बारे में बताइए, क्योंकि वो कैसा रहा तजुर्बा आपका?
जी बिल्कुल। बिल्कुल सर, नूर भाई के तो बारे में हम जब से बात कर रहे हैं वही तो इससे बहुत अच्छा रहा सर। सभी लोगों ने फिल्म भी देखी यूट्यूब के ज़रिए, तो उसमें अदनान साजिद खान साहब का भी मैं thank you कहना चाहूँगा, गुल्लू दादा का, जिन्होंने उसमें मेरे को एक ये मेरे को दिया था कि आपके सीन्स अगर आप चाहे तो आप डायलॉग लिख सकते हैं। तो नूर भाई के सीन्स के जितने भी डायलॉग है सर, तकरीबन हर डायलॉग नहीं, तकरीबन मैं ही उसके डायलॉग लिखा हूँ सर। वो खोटे सिक्के में जो नूर भाई का कैरेक्टर है, तकरीबन डायलॉग्स पूरे नूर भाई का जो भी कैरेक्टर है पूरे तकरीबन डायलॉग मैं ही लिखा हूँ साथ में बैठ करके।
ओके।
तो वहाँ पर मेरे को अच्छी छूट दी गई थी और मैं कोशिश करा अपने जितना एफर्ट डाल सकूँ, अपने जो बेस्ट मैं नूर भाई का कैरेक्टर में प्रेजेंटेशन ला सकूँ फिल्म में, वो मैं करने की कोशिश करा। और वो फिल्म में मेरे को बहुत मज़ा आया नूर भाई का कैरेक्टर करने में, और लोग लोग बहुत पसंद करे वो कैरेक्टर को, और बहुत मोहब्बत और बहुत प्यार मिलता वो कैरेक्टर की वजह से ज़्यादातर, अल्हम्दुलिल्लाह।
आ, आ, फ्यूचर में आपकी क्या प्लानिंग?
फ्यूचर में सर मेरी प्लानिंग ये है कि अभी हम लोग थोड़े ही दिनों में वेब सीरीज़ स्टार्ट करने वाले हैं, और अगर ये सब जो भी अभी चल रहा है सिचुएशन, बीमारी का, वायरल का, बिल्कुल सर, नहीं सर अभी बिल्कुल करेंगे सर।
मतलब आप सोशल मीडिया पे ही एक्टिव होना चाहते हैं, बॉलीवुड की तरफ आप रुख नहीं करना चाह रहे हैं?
हर आर्टिस्ट हर आर्टिस्ट की तो ख्वाब होते है, तमन्ना होता है कि बॉलीवुड में जाना, अगर वहाँ से ऑफ़र आएगा या फिर कुछ ऐसा कुछ कोऑर्डिनेशन हो सकेगा कोई अच्छे लोगों से, तो बिल्कुल बॉलीवुड में भी काम करेंगे, हॉलीवुड में भी करेंगे इंशाल्लाह, आपकी दुआ रही तो हर जगह करेंगे।
ख्वाब होता है कि भाई बॉलीवुड, हाँ।
क्योंकि मेरा मानना ये है सर कि जो इंसान ये, और एक एक बात मैं आपको बोलूँगा कि महमूद साहब की एक बात मेरे को बहुत पसंद आई थी, एक इंटरव्यू में मैं देखा था, महमूद साहब ने अमिताभ बच्चन साहब से कहा था, ये उन्होंने कहा कि जो आदमी चल सकता है वो डांस भी कर सकता है। एक कोई डांस के लिए शायद एक कोई वाक़या सुनाए थे महमूद साहब के, बच्चन साहब को dance first Bombay to Goa film में कुछ डांस को कुछ प्रॉब्लम हो रही थी स्टेप को लेके, तो महमूद साहब उनको जाके समझाया कि जो आदमी चल सकता है वो डांस भी कर सकता है। तो मेरा मानना यह है, जैसा कि मैं अभी आपको बोला कि हॉलीवुड में भी करेंगे, तो जो आदमी हाथ पैर आँख नाक अल्हम्दुलिल्लाह सलामत है तो वो कुछ भी कर सकता है सर।
नहीं, लेकिन आपके जो थॉट्स है, आपके जो ख्यालात है, सिर्फ आप एक महदूद दायरे की हद तक बंद रखा है।
जी। जी।
मतलब मैं ओटीटी प्लेटफॉर्म के ज़रिए या फिर यूट्यूब के ज़रिए ही मैं नहीं नहीं मैं यहीं तक महदूद रहूँगा।
नहीं नहीं सर, महदूद तो नहीं है सर, मेरा मानना ये है। नहीं नहीं है
आपने ज़िक्र खैर किया ही नहीं कि भाई मैं बॉलीवुड को जाऊँगा, वहाँ पे फिल्में मिलेंगी या फिर हॉलीवुड टच करूँगा।
बिल्कुल नहीं सर, मैं अभी देखिए सर, बॉलीवुड बोले तो एक बड़ा प्लेटफॉर्म है, लेकिन अभी आप देखिए सर कि पहले बॉलीवुड का मतलब क्या था कि फिल्में जहाँ बन रही वो बॉलीवुड है।
जी।
अभी आप ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पे देखिए बड़े बड़े स्टार है, उसको तो बॉलीवुड नहीं बोलते आप।
नहीं, वो तो अब आया शहबाज, अब आया।
अमेजॉन है, नहीं वही तो अभी यही चलने वाला है सर। मतलब बॉलीवुड भी है, फिल्में भी आएंगी, लेकिन ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पे आएंगी।
अच्छा।
थिएटर्स अभी मेरे मेरे को ऐसा मेरा अपना सोचना है कि ज़्यादा दिन तक थिएटर्स चलने वाले नहीं हैं, बहुत रेयर हो जाएगा थिएटर का चलन। तो इसीलिए मैं यही बोलना चाह रहा हूँ कि ये महदूद तो मेरा तो अभी जो मैं काम कर रहा हूँ सर, ये महदूद नहीं है। क्यों? क्योंकि ये वर्ल्ड वाइड देखा जा सकता है, कोई भी कहीं पर भी देख सकते हैं बैठ के, कि इसमें लिमिटेशन नहीं है कि ये सिर्फ हैदराबाद में ही दिखाया जा रहा है या इंडिया में ही दिखाया जा रहा है।
अच्छा।
यूट्यूब के ज़रिए, फेसबुक, इंस्टाग्राम के ज़रिए वर्ल्ड वाइड मेरा कंटेंट हर जगह पहुंचता है।
अच्छा।
तो मैं नहीं समझता हूँ कि मैं महदूद हूँ। हाँ, अगर मैं कुछ कंटेंट में अपने को मतलब एक्सपैंड नहीं कर रहा हूँ या फिर एक ही कंटेंट में या फिर एक ही कैरेक्टर में रह जा रहा हूँ, वो महदूद हूँ मैं। लेकिन जहाँ तक पब्लिक तक पहुँचने की बात है तो अल्हम्दुलिल्लाह वर्ल्ड वाइड हम लोग पहुँच रहे हैं और हर कोई जो भी यूट्यूब या Facebook social media platform use कर रहा है वो हर कोई पहुँच रहा है। अब इसका उसके बाद आपकी किस्मत है कि कोई देखा, शेयर करा, वहाँ से पहला, वो ऑडियंस के ऊपर डिपेंड है सर। उसके बाद
मतलब ये सब आपकी दूर अंदेशी है कि भाई आने वाले दौर में यही चीज़ें चलने वाली है, तभी तो आपने।
जी बिल्कुल बिल्कुल, इसमें और बहुत सारे इजाफे हो जाएंगे इंशाल्लाह।
अच्छा, हम दुआ करेंगे कि आप इसी तरीके से यूं ही तरक्की करते रहें।
Thank you, thank you sir,
बहरहाल आप आए, इतना वक्त दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
thank you. आपका शुक्रिया सर कि आपने यहाँ पर बुलाया और दूरदर्शन का मैं शुक्रिया अदा करूँगा। Thank you so much सभी टीम का, और स्पेशली मैं आ, आपके चैनल के थ्रू जितने भी हमारे व्यूवर्स हैं यूट्यूब के ज़रिए, फेसबुक के ज़रिए या कोई भी प्लेटफॉर्म के ज़रिए हम आपको देखते हैं, तो उन सभी का मैं दिल से थैंक यू कह, कहता हूं, क्योंकि आप सभी की मोहब्बत, प्यार और सपोर्ट की वजह से ही आज हम लोग ये मुकाम पर है। इसी तरह प्यार मोहब्बत देते रहिए और पसंद करते रहिए। Thank you, thank you sir, thank you so much.
Thank you, बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, आज के लिए इतना ही। ऐसे ही ताबिंदा सितारों का सिलसिला जारी रहेगा। आप अपने दोस्त और होस्ट के भी जाने को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।
Adab Hyderabad.